नीम करोली बाबा जी के सारे चमत्कार जंगल में इस तरीके से देखिए आग लगी हुई।
हैप्पी बर्थडे
धन्यवाद।
फिर शिव जी की पूजा की, उनका पूरा श्रृंगार किया।
रुद्राभिषेक पूजा करा दी है।
birthday to you
इसका पहला हकदार तो यही बन।
जय Shri Ram.
Hello everyone, welcome back to my channel connect with Shukla. I hope you are doing very well. Nainital की ये थर्ड वीडियो है और आज हम पहुंच गए हैं कैंची धाम मंदिर में। तो फाइनली आज हम कैंची धाम मंदिर में आए हैं नीम करोली बाबा जी के दर्शन करने। इससे पहले नैनीताल की जो मैंने दो वीडियो बनाई हैं वो आपको बहुत ही अच्छी लगी और मैंने आपको बोला था कि नेक्स्ट वीडियो में हम कैंची धाम चलेंगे और वहाँ पर आप सबको नीम करोली बाबा के दर्शन कराऊंगी। तो फाइनली हम यहाँ पर आ गए हैं और जैसे कि आप सबको भी पता है कि अंदर कैमरा अलाउ नहीं होता है, इसीलिए मैं बाहर से ही बस वीडियो बना रही हूँ और आप सबको भी बाहर से ही दर्शन कराऊंगी। तो यहीं से आप लोग भी मेरे साथ दर्शन कर लीजिए। और इससे पहले भी हम नीम करोली बाबा जी के मंदिर में आए थे, कैंची धाम आए थे, तो वो वीडियो मैंने प्रॉपर बनाई हुई है। उसमें नीम करोली बाबा जी के सारे चमत्कार मैंने बताए हैं, उनके बारे में डिटेल में मैंने बताया हुआ है। तो वो वीडियो आप जाकर देखना, आपको बहुत पसंद आएगी। मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, आप वहाँ से चेक कर सकते हैं या फिर डायरेक्ट आप मेरे चैनल पर जाकर भी सर्च कर सकते हैं। अभी हम सब ने दर्शन कर लिए थे और दर्शन करके हम बाहर आ गए थे। तराशा कार में ही सो गई थी, बट जब मंदिर के अंदर गए तो वो उठ गई थी, तो उसने भी बहुत ही अच्छे से दर्शन कर लिए थे। तो अभी हम चलते हैं Jageshwar Dham मंदिर की तरफ।
हमने नीम करोली बाबा के दर्शन भी
कर लिए।
अब बहुत अच्छे से हुए है ना, बिल्कुल आराम से, शांति से।
हाँ जी।
और तराशा तो सो गई थी, बट तराशा ने जब देखा नीम करोली बाबा बैठे हुए हैं तो तराशा जल्दी से उठ गई है ना। आपने भी किए उनके दर्शन?
हाँ जी। हाँ जी।
ओके, अब हम
मुझे ये लग रहा था कि मैं हाथ गोदी में, कि मैं हाथ गोदी में अंदर कर रही हूँ।
हम्म <laughs> मैं कैसे सो रही हूँ? फिर मैंने बताया तराशा जल्दी जल्दी उठो, नीम करोली बाबा आ गए आपको दर्शन करने हैं।
मैं कैसे सो
तो तराशा जल्दी से उठ गई।
एक सेकंड मुझे
नीम करोली बाबा जी के दर्शन करने के बाद अब हम जा रहे हैं Jageshwar Dham. बट मैं आपको बताती हूँ, रास्ते में एक शॉप आती है अल्मोड़ा में खेम सिंह नाम से, और यहाँ पर बहुत सारी मिठाइयाँ फेमस है, जिसमें से एक है बाल मिठाई जो बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आती है। तो हमने भी यहाँ से बाल मिठाई परचेज़ की थी और वाकई में वो बहुत ज़्यादा टेस्टी थी।
अब हम फिर से निकल गए हैं और ये देखिए सनसेट हो रहा था तो कितना प्यारा व्यू लग रहा था। माउंटेन पर सनसेट और सनराइज़ दोनों ही बहुत प्यारे लगते हैं। और अभी तो आप देख सकते हैं कि सभी के घरों की लाइट ऑन हो गई है तो कितना प्यारा लग रहा था। हमारा टारगेट था कि हम दिन दिन में Jageshwar Dham पहुंच जाएंगे, बट जब बीच बीच में रुक रुक कर जाते हैं तो थोड़ा सा लेट हो ही जाता है। और यहाँ पर मैं अपनी कैमरे से रिकॉर्ड ही कर रही थी तो मैंने देखा कि बहुत ज़्यादा लाइट यहाँ पर आ रही है। फिर जब थोड़ा सा पास में आए तो फिर दिखाई दिया कि अरे यहाँ पर तो पूरे में आग लग गई है। तो पूरे जंगल में इस तरीके से देखिए आग लगी हुई थी, तो थोड़ा सा डर भी लग रहा था। और ये आग कैसे लग जाती है, कभी-कभी होता है कि कुछ लोग सिगरेट पी के और वहीं पर डाल देते हैं तो उसकी छोटी सी चिंगारी भी आग पकड़ लेती है और वो धीरे-धीरे इतने सारे पेड़ होते हैं कि सभी में फिर लगती चली जाती है। तो यहाँ पर मैं अपनी वीडियो के थ्रू यही बोलूँगी कि इस चीज़ का बहुत ध्यान रखें, बहुत सारे पेड़ ख़राब हो जाते हैं इससे और बहुत ज़्यादा इन्वायरमेंट को भी नुकसान होता है। तो बस इस तरीके से अब धीरे-धीरे हम पहुँचने ही वाले थे और फाइनली बस अब हम अपने होटल में पहुँच गए थे। और जो हमारा होटल था वो बिल्कुल मंदिर के पास में ही था। इवन हम मंदिर को अपने होटल से भी देख पा रहे थे, वहाँ से भी दर्शन कर रहे थे। तो अभी फाइनली हमने अपनी कार को पार्क कर दिया था और उसके बाद अब हम होटल के अंदर एंटर करेंगे। हमारे इस होटल का नाम था मृत्युंजय और ये के एम वी एन होटल था। तो यहाँ पर हमने नाइट स्टे किया था और ये काफ़ी अच्छा होटल था। बहुत ज़्यादा लग्जीरियस तो मैं नहीं कहूँगी, बट ये था कि हाँ आप को अगर बिल्कुल मंदिर के पास में ये मिल रहा है तो बेस्ट है। अब मैं आपको अपने रूम का टूर कराती हूँ। तो अगेन तराशा आप सबका welcome यहाँ पर कर रही हैं और हमारा एकदम नीट एंड क्लीन रूम था। वही कि बहुत ज़्यादा लग्जीरियस तो नहीं कहूँगी, बट हाँ परफेक्ट था एकदम नीट एंड क्लीन और सारी चीज़ें अच्छे से थी। हीटर भी था और वॉशरूम भी यहाँ पर बहुत बड़ा था, अलमीरा भी थी, सब चीज़ें थी।
और आपको अगर इसके
यहाँ प्राइस जानने हैं तो आप के एम वी एन जागेश्वर की वेबसाइट पर जाकर वहाँ पर आप अपने अकॉर्डिंग अपने रूम का प्राइस देख सकते हैं। तो मुझे तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा प्लस पॉइंट यही लगा कि बिल्कुल वॉकिंग डिस्टेंस पर ही हमारा मंदिर था। तो हम नाइट में बहुत ज़्यादा टायर्ड हो गए थे। अब फिर हमने रेस्ट किया और केक भी कट नहीं किया। मॉर्निंग में ही हम अब केक कट करेंगे। तो यहाँ पर मॉर्निंग हो गई है, सो गुड मॉर्निंग गाइस। और तराशा ने यहाँ पर कैट दिखी और वो धीरे धीरे उसके पास जा रही थी। सी लव्स कैट, इवन वो एनिमल्स को बहुत ज़्यादा पसंद करती है। तो यहाँ पर उसको थोड़ा सा डर लग रहा था पहले, बट उसको एक मन भी था कि मुझे वो टच करना है। तो हमने बोला कि आप टच कर सकते हो, वो यहीं पर रहती है, आपको कुछ नहीं बोलेगी। तो पहले धीरे धीरे उसने पोजीशन बनाई और आप देख ही सकते हैं धीरे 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 वो उसके पास जा रही है, उससे बातें की, उसको पहले अपना फ्रेंड बनाया और फाइनली कैट उसकी फ्रेंड बन गई थी। उसने बहुत ही प्यार से धीरे धीरे उसको सहलाने लगी और फिर बहुत टाइम तक उसके साथ वो खेली। तो उसको यहाँ पर बहुत अच्छा लग रहा था। अब उसके बाद तो मुझे ये भी लगा कि कैट को भी बहुत अच्छा लगने लगा था, उसकी भी तराशा से फ्रेंडशिप हो गई थी। तो तराशा बहुत टाइम उसके साथ स्पेंड किया और आप उसके फेस के एक्सप्रेशन ये सब भी देख सकते हैं कि वो बिल्कुल कैट की तरह ही हमें कर कर के दिखा रही थी। और कैट भी देखिए कितने आराम से यहाँ पर बैठी हुई है। तो यहाँ पर उसने उसके साथ बहुत सारी फ़ोटोज़ क्लिक कराई, वीडियो बनाई। और जब हम मॉर्निंग में वॉक के लिए गए थे तो हमें जगह जगह पर थोड़ी थोड़ी सी स्नो दिखाई दी और बाद में हमने देखा कि हमारी कार पर भी है। तो यहाँ पर मैंने छोटा सा एक मैसेज लिखा है, हैप्पी बर्थडे my love, और मैं दिखा रही थी कि देखो यहाँ पर कितना प्यारा लिखा गया है। और ये देखिए यहाँ पर आप देख भी सकते हैं कि कार पर छोटी छोटी सी स्नो है। तो मुझे इंतज़ार था कि मैं स्नो रियल में देख पाऊँ, बट वैसा नहीं हुआ। अब मैं आपको दिखाती हूँ मॉर्निंग व्यू जो कि हमारी बालकनी से दिख रहा था और यहाँ से आप मंदिर के एकदम दर्शन कर सकते हैं। मंदिर हमें यहाँ पर एकदम क्लियर दिखाई दे रहा था, तो हमारे होटल के बहुत ही पास में था, ये एक प्लस पॉइंट था।
Hello everyone, welcome back to my channel connect with Shukla. I hope you are doing very well. आज है डे थ्री, हम रुके हुए हैं Jageshwar Dham में। मैंने आपको अपनी बालकनी से दिखाया कि हमारी बालकनी से ही मंदिर दिखाई देता है। तो अभी मैं आप सबको भी मंदिर के अंदर ले जाऊंगी, हम सब भी जाएंगे। आज हस्बैंड का बर्थडे है तो हम वहाँ पर पूजा भी करेंगे और वहाँ से आने के बाद ब्रेकफास्ट करके फिर हम केक कट करेंगे। एक्चुअली नाइट में करना था बट इतना लेट हो गया था, हम बहुत टायर्ड हो गए थे और फिर सो गए। आज हस्बैंड का बर्थडे है तो कमेंट बॉक्स में उनके लिए भर भर कर प्यार भेजना, विशेस भेजना। तो चलिए चलते हैं मंदिर, आपको दर्शन कराते हैं। हाँ जी, हैप्पी बर्थडे, बर्थडे बॉय, <laughs>
धन्यवाद। जय श्री राम, जय महाकाल।
बर्थडे बॉय
जय श्री राम।
तो आपने बर्थडे वाली बैग नहीं लाया, वो तो यहाँ पे लगाता है।
तो ये हमारी प्रिंसेस, आज आज कौन बने हुए हो आप?
हाय प्रिंसेस।
मिक्की
<laughs> मिकी माउस बने हुए हो। हम कहाँ जा रहे हैं तराशा?
हम मंदिर जा रहे हैं।
महाकाल के दर्शन करने।
यस।
ओके, तो सब लोग आपको नीचे कमेंट में विशेष लिखेंगे, आप एडवांस में थैंक यू बोल दो अभी।
सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम।
चलिए चलते हैं।
तो जैसे कि मैंने आप सबको दिखाया था कि हमारे होटल से मंदिर के दर्शन हो रहे हैं, तो हम वॉक करते हुए ही मंदिर पहुंच गए थे। जब कोई बर्थडे होता है, एनिवर्सरी होती है या फिर कोई भी स्पेशल डे होता है तो हम हमेशा मंदिर में जाते हैं। तो आज हम महाकाल के मंदिर में आए हैं तो बहुत ही अच्छा लग रहा था। इस मंदिर में एंट्री करते ही आपको बहुत सारे मंदिर यहाँ पर दिखाई देंगे। तो ये टोटल 125 मंदिर का पूरा एक समूह है, जिसमें से 108 शिव जी के मंदिर हैं और बाकी अन्य देवी और देवताओं के मंदिर हैं। तो आगे चल के धीरे धीरे मैं आपको सारे मंदिर दिखाऊंगी। और देखिए यहाँ पर ये बोर्ड भी लगा हुआ था डायरेक्शन के लिए कि कौन सा मंदिर कहाँ पर है। तो सबसे पहले हमने अपने शूज़ रिमूव किए, हैंड वॉश किए और उसके बाद फिर दर्शन के लिए गए। तो सबसे पहले हमने दर्शन किए महामृत्युंजय मंदिर में। तो यहाँ पर बिल्कुल भी संगत नहीं थी, बिल्कुल आराम से बैठकर तसल्ली से हमें दर्शन हुए। उसके बाद श्री Jageshwar Dham मंदिर में हम गए। यहाँ पर अंदर कैमरा अलाउ नहीं था, बट देखिए दूर से भी मैंने आप सबको पूरी जो शिवलिंग थी उसके दर्शन कराए। उसके बाद मैं आ गई थी मंदिर की बैक साइड में और यहाँ पर मैं पूरा 360 व्यू आप सबको दिखा रही हूँ कि यहाँ पर छोटे बड़े छोटे बड़े बहुत सारे मंदिर हैं। अब हम जा रहे हैं केदारनाथ मंदिर में। तो आप सरप्राइज़ हो गए होंगे मेरी बात को सुनकर, तो मैं भी यहाँ पर सरप्राइज़ हो गई थी कि यहाँ पर केदारनाथ मंदिर। तो यस, यहाँ पर केदारनाथ मंदिर है। और कहा जाता है कि जो लोग इतनी दूर वहाँ पर दर्शन के लिए नहीं जा सकते हैं वो यहाँ पर ही शिव जी के दर्शन कर सकते हैं। अभी कपाट बंद थे, बट थोड़ी देर बाद यहाँ के कपाट खुल गए थे, तो हमने बहुत अच्छे से दर्शन कर लिए थे। अब आप इस वृक्ष को देख सकते हैं, बहुत ही विशाल वृक्ष है। इस वृक्ष में माता पार्वती और भगवान शिव अर्धनारीश्वर के रूप में विराजमान हैं। तो नीचे से ये एक है और ऊपर जाकर इसके दो भाग हैं। तो ये ही बड़ा ही चमत्कारी वृक्ष है। अब हम रुद्राभिषेक पूजा के लिए बैठ गए थे और हमने पंडित जी को पहले ही बोल दिया था कि हमें पूजा करानी है। तो उन्होंने जितनी भी पूजा की सामग्री होती है सब इकट्ठी कर ली थी, जितना भी सामान होता है सब कुछ अपने आप से अरेंज कर लिया था। बस हमने वहाँ पर जाकर अच्छे से पूजा की। तो बहुत ज़्यादा मैंने यहाँ पर रिकॉर्ड नहीं किया, करीब आधा पौन घंटे की वहाँ पर हमने बैठकर पूजा की थी। तो बस ये छोटी सी मैंने ये कुछ क्लिप ली है आप सबको दिखाने के लिए। तो सबसे पहले उन्होंने गणेश जी की पूजा करवाई, उनका पूरा श्रृंगार किया। उसके बाद फिर शिव जी की पूजा की, उनका पूरा श्रृंगार किया। तो बहुत ही अच्छे से विधि विधान से हमने यहाँ पर पूजा की और बहुत ही अच्छा लगा। हमारे साथ साथ वहाँ पर और भी फैमिली थी, तो सारे पंडित जी एक साथ मिलकर मंत्रों का उच्चारण कर रहे थे तो बहुत ही अच्छा लग रहा था, एकदम मन को बहुत शांति मिल रही थी। पूजा संपन्न होने के बाद भगवान जी का आशीर्वाद लिया, पंडित जी का आशीर्वाद लिया, उनको उनकी दक्षिणा दी और उसके बाद हम आ गए थे पुष्टि माता के मंदिर में, जिनको पार्वती माता का मंदिर भी कहा जाता है और ये सभी शक्तिपीठों में से एक शक्तिपीठ माना जाता है। और बस जाते जाते भी एक बार मैं आपको मंदिर के दर्शन करा देती हूँ। यहाँ पर सभी की मन्नतें पूरी होती हैं।
बाबा के दर्शन हो गए हैं, बहुत अच्छे।
बहुत अच्छे दर्शन हुए बाबा के। रुद्राभिषेक पूजा करा दी है।
पहली बार इतने अच्छे से पूरी सेवा करने का मौका मिला है ना।
हाँ जी।
फाइनली बाबा के बहुत ही अच्छे से दर्शन हो गए। हमने रुद्राभिषेक किया, बैठ के इत्मीनान से पूजा की और बहुत ही अच्छा लगा। मैंने फ़र्स्ट टाइम इस तरीके से मंदिर में पूजा की है तो बहुत ही अच्छा लगा। और या मैं तो यही सजेस्ट करूँगी कि जब भी आप आएँ तो वीकेंड पर ऐसे बहुत ज़्यादा हॉलीडेज़ होती हैं तब लोग प्लान करते हैं, तो आप इस तरीके से आएँ कि बहुत ज़्यादा रश ना मिले तो आप बैठकर आराम से पूजा कर सकते हैं, क्योंकि जब बहुत ही संगत होती है फिर हम उतने अच्छे से पूजा नहीं कर पाते हैं। तो आज मंदिर में उतनी ज़्यादा संगत नहीं थी तो बहुत ही अच्छे से भगवान के दर्शन हुए। काफ़ी हद तक मैंने रिकॉर्ड किया, जहाँ पर अलाउ नहीं था वहाँ नहीं किया, और आप सबको भी दिखाया। पूजा बहुत ज़्यादा रिकॉर्ड नहीं की क्योंकि बस मन था कि इत्मीनान से कैमरा एक साइड रख के पूजा करें, तो बहुत ही अच्छे से दर्शन हुआ, बहुत ही अच्छा लगा। अब हम करेंगे केक कटिंग जो हम रात नहीं कर पाए थे, तो चलिए अब उसका सेलिब्रेशन करते हैं। Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear, happy birthday to you, may God bless you, may God bless you.
अब आप जो ये क्लिप देख रहे हैं ये कुछ दिन पहले की है और एक व्लॉग में मुझसे पूछा गया था कि मैंने अपनी फ़र्स्ट सैलरी का क्या किया और मैंने बोला था कि उसका आंसर मैं एक व्लॉग में दूंगी, तो आज ये वो उसका आंसर है। सबसे पहले तो मैंने भगवान का प्रसाद चढ़ाया और उसके बाद फिर ये गिफ्ट लिया। अब मैंने ये गिफ्ट क्यों लिया है, क्योंकि आज अगर मेरा यूट्यूब चैनल है तो सिर्फ़ और सिर्फ इन्हीं की वजह से है और इन्होंने ही मुझे इतना मोटिवेट किया था कि मैं कैमरा फेस कर पाऊँ, आप सबसे बात कर पाऊँ, तो इसका पहला हकदार तो यही बनते हैं। So I am really grateful for your support as always.
अब आप बोलोगे कि ये मैंने पहले क्यों दे दिया गिफ्ट? मैंने इसलिए दिया था पहले कि अगर ये पसंद नहीं आई तो ये चेंज हो जाएगी, बट इनको ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आई। अब देखिए भाई, तराशा का तो रिटर्न गिफ्ट बनता ही है, तो उसको रिटर्न गिफ्ट में क्या मिला वो भी आप देख सकते हैं। यहाँ पर हम बोल रहे थे कि आपके लिए I think slime है, क्योंकि उसको स्लाइम चाहिए थी, बट उसने ये बिल्कुल उम्मीद नहीं की थी जो उसको मिला। तो सच सच बताना कि तराशा के साथ साथ कौन कौन एक्साइटेड है ये गिफ्ट देखने के लिए। तो फाइनली उसको उसका गिफ्ट मिल गया है, उसको उसकी प्यारी एल्सा मिल गई है। तो बहुत लोगों को पता है कि तराशा की फेवरेट है एल्सा और उसके पास एल्सा नहीं थी, तो वो ऐसे प्रेयर करती थी कि मुझे एल्सा मिल जाए, तो आज उसको फाइनली एल्सा मिल गई।
आप कहते किसी दिन और आज ही मिल गया।
क्या मिल गया?
तो आपने सुना कि तराशा ने बोला, मम्मा आपने बोला था किसी ना किसी दिन आपको ज़रूर एल्सा मिल जाएगी और आज ही मिल गई। तो वो बहुत ज़्यादा हैप्पी हो गई थी और फिर उसने एल्सा के जैसे ही बिल्कुल डांस करके भी दिखाया। अब यहाँ पर उससे बिल्कुल नहीं रुका जा रहा था, उसने बोला कि मम्मा मुझे इसको ओपन करना है, तो यहाँ पर मैंने उसकी हेल्प की और उसने यहाँ पर एल्सा को ओपन कर लिया और एक एक चीज़ यहाँ पर बिल्कुल चेक हो रही है कि उसके शूज़ कैसे हैं, उसकी ड्रेस कैसी है, और बस उससे बातें करना भी स्टार्ट हो गया है। और आप उसको देखकर अंदाज़ा लगा ही सकते हैं कि वो कितना ज़्यादा खुश है। बार बार वो एल्सा वाला ही डांस कर रही थी और आगे हम जहाँ भी गए उसने पूरे टाइम अपने साथ एल्सा को रखा और कार में जब थोड़ी देर के लिए नैप ली थी तब उसी के साथ वो सो गई थी। सो फाइनली तराशा के पास उसकी एल्सा आ गई है।
राशा आपकी प्यारी सी एल्सा मिल गई।
पापा जी आप कितने अच्छे हो यार, मतलब आप मेरी कितनी सारी चीजें लाते हो, मुझे पता है नहीं।
<laughs>
मेरा हाथ बिल्कुल इसकी तरह है। मर गो, मर गो। ए मैं फ्रोजन नहीं हूँ।
और बस हमने होटल से चेकआउट किया, ब्रेकफास्ट किया और अब हम निकल गए हैं गोलू देवता मंदिर के लिए, जो कि बहुत ही फेमस मंदिर है, बहुत ही पुराना मंदिर है। कहा जाता है कि जिसकी जो भी इच्छाएं होती है वो वहाँ पर पूरी हो जाती है। तो बस हम निकल गए थे और जैसा कि मैंने आपसे कहा था कि आज 22 जनवरी है, आज रामलला की प्राण प्रतिष्ठा है, भव्य मंदिर का उद्घाटन है और जिस घड़ी का हम सभी भारतवासियों को इंतज़ार था आज वो घड़ी है। तो बस चारों तरफ रोड पर, घरों में, हर तरफ राम जी के ही जयकारे हैं। उनकी एक झलक के लिए सब इंतज़ार में हैं।
ना मेरा नाम है एल्सा, तुम कैसी हो? ये एल्सा मेरे प्यारे पापा जी लाए हैं।
और
इसका सॉन्ग सुनाओ एक बार एल्सा का।
Merry go, merry go, in a one horse open sleigh. Merry go, merry go, in a one horse open sleigh. Hello guys, आप सब कैसे हैं? हमारी वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा। आप तो हमारी हमेशा मेरी बात मानते ही है ना। आज मैं आपके पास आई हूँ, आपके सामने। आप हमेशा कहते हैं ना कि ऐसा तुम कहाँ हो, जल्दी आओ। और आप सब मेरी वीडियो भी देखते होंगे ना फ्रोजन वाली। <laughs> नराशा मुझे बहुत पसंद करती है। आप लोगों को पता है ये आवाज़ मैं नहीं मेरी बहन बोल रही है, डायना। मैंने अपनी फ्रेंड का नाम डायना रख रखा है और वो मेरी बेस्ट फ्रेंड है। अभी के लिए बाय बाय गाइस, मैं आपसे फिर
जय श्री राम,
श्री राम।
जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम।
तो देखा आपने, चारों तरफ बस राम जी का ही इंतज़ार है। तो हमने भी जय श्री राम का यहाँ पर झंडा लगाया है और जब ये कार चलेगी तब हमारा भी झंडा लहराएगा। तो यहाँ पर मैं बच्चों से पूछ रही थी कि आपने भी झंडा नहीं लगाया क्या, तो उन्होंने बताया कि दीदी देखो वो सामने हमारा झंडा लगा हुआ है। और जैसे कि मैंने आप सबसे कहा था कि जंगल में कल रात को आग लग गई थी, बट इस झंडे को कुछ नहीं हुआ। तो देखिए ये एक शक्ति होती है राम जी की। तो अब फाइनली हमारी कार में भी लग गया है और अब हम भी राम जी का जयकारा लगाते हुए अपनी जर्नी को स्टार्ट करेंगे।
बाय, जय श्री राम।
सो फाइनली गाइस, अब मैं इस वीडियो का यहीं पर एंड करती हूँ और इसका लास्ट पार्ट देखना मत भूलना। उसमें मैं आपको गोलू देवता टेंपल दिखाऊंगी और उसके बाद एक ऐसा सरप्राइज़ जो हमारे लिए भी सरप्राइज़ था वो आपको उस वीडियो में देखने के लिए मिलेगा। तो जैसे आपने मेरी बाकी की वीडियो को अपना प्यार दिया है, सपोर्ट किया है, मोटिवेट किया है, प्यारे प्यारे कमेंट किए हैं, इस वीडियो को भी ऐसे ही अपना प्यार देना। और जिसने भी अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी जल्दी से भाई सब्सक्राइब कर लो और आप भी हमारी छोटी सी प्यारी सी फैमिली का हिस्सा बन जाओ। मिलती हूँ मैं आपसे और एक अच्छी सी प्यारी सी वीडियो के साथ। तब तक आप अपना ख्याल रखना, खुश रहना, टेक केयर, बाय बाय।